Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ International Organization की सीरीज में नासा के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं, जिनमें शामिल है cbse board, MP board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन। और आज हम जानने वाले हैं नासा के बारे में। नासा है क्या, कोई जानता है क्या? अगर आपको पता हो कि nasa Kya Hai तो जल्दी से मुझे आप सभी कमेंट करके बताइए। ऑलराइट, चलिए, तो जिस प्रकार से भारत की अंतरिक्ष एजेंसी कौन सी है, इसरो है, ठीक है। अंतरिक्ष संबंधी सारे कार्यक्रम को कौन देखता है, इसरो। उसी तरीके से अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है नासा। जी हाँ, जिसका फुल फॉर्म है राष्ट्रीय वैमानिकी एवं अंतरिक्ष प्रशासन। ठीक है, अब नासा का इंग्लिश में हम फुल फॉर्म देखें तो बनता है national aeronautics and space administration. क्या है इसका फुल फॉर्म, एक बार फिर से रिपीट करती हूं, ध्यान से सुनना है। National aeronautics and space administration जो है नासा का फुल फॉर्म, जिसे राष्ट्रीय वैमानिकी एवं अंतरिक्ष प्रशासन के नाम से जाना जाता है। ऑलराइट, तो ये तो हो गई बेसिक इंफॉर्मेशन कि नासा का फुल फॉर्म है क्या। ठीक, अब देखें, ये संयुक्त राज्य अमेरिका के संघीय सरकार की कार्यकारी शाखा की एक स्वतंत्र एजेंसी है। ठीक है, जो क्या करती है, जो नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम के साथ साथ नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम, नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम इस शब्द से क्या मतलब है, आप सुनते होंगे कि अंतरिक्ष में अब वो व्यक्ति गया है। ठीक है, ये बात सभी सुनते हैं, किसी खोज में गया है। क्लियर हो रही है बात? बात हो रही है क्लियर? अब अंतरिक्ष में क्या होते हैं, अंतरिक्ष से जानकारी हमें कैसे मिलती है? आप ये सोच रहे होंगे कि व्यक्ति तो जाते हैं अंतरिक्ष में, लेकिन अंतरिक्ष में हमें अंतरिक्ष में क्या चल रहा है उसकी जानकारी हमें धरती पर कैसे मिलती होगी? जीपीएस का यूज तो सभी करते होंगे ना आप, लोकेशन ट्रैक करने के लिए कि कौन सी जगह कहां पर है। और अब तो क्या होता है, अब ये होता है कि हम किसी भी व्यक्ति से एड्रेस पूछने की बजाय जीपीएस के थ्रू ही जाते हैं। क्लियर हो रही है बात? क्योंकि हमारे हाथ में ही डिजिटल मैप होता है। अब ये डिजिटल मैप जो होता है आपके हाथ में, जैसे आप यहाँ पर खड़े हैं और आपको डायरेक्शन वो बता देता है कि अब आपको सीधे जाना है, फिर लेफ्ट मुड़ना है, फिर इतने मीटर बाद आपको राइट मुड़ना है, फिर यहाँ जाना है, फिर वहां जाना है। ठीक है, आखिर ये पता कैसे चलता है? इन सबके पीछे है कौन? उन सबके पीछे होता है एक सैटेलाइट। क्या होता है? सैटेलाइट। ठीक है, जो कि अंतरिक्ष में स्थापित करे जाते हैं। क्लियर हो रही है बात? फिर वो सैटेलाइट जो भी लोकेशन आपको चाहिए होती है उस लोकेशन को ट्रेस करके आपको बता देता है, डायरेक्शन देता है कि आपको अब यहां जाना है, यहां मुड़ना है, फिर सीधे जाना है, इस तरीके से। ऑल राइट, तो यहां पर जो शब्द मैंने आपको बताया, नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम के साथ साथ वैमानिकी और अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भी उत्तरदायी है। किसके लिए? एरोनॉटिक्स के लिए। और साथ ही साथ अंतरिक्ष में क्या-क्या चल रहा है, अंतरिक्ष में किस प्रकार से अनुसंधान किया जाना चाहिए और अंतरिक्ष में जो रोज नई-नई खोजें हो रही हैं वो सब काम किसके द्वारा किए जा रहे हैं? अमेरिकी अंतरिक्ष स्पेस एजेंसी नासा के द्वारा किए जा रहे हैं। ऑल राइट, चलिए अब नासा का गठन नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस अधिनियम के तहत कब हुआ था? अब आप सोच रहे होंगे कि नासा अस्तित्व में कब आया, नासा का बर्थडे कब होता है। ऑलराइट, तो नासा का गठन नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस अधिनियम के अंतर्गत 19 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था। क्लियर हो गई बात? अब इसके हेडक्वार्टर की हम बात करें, इसके हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय की बात करें तो ये है वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है। ऑलराइट, इतनी बात समझ में आ गई आपको? अब चला जाए आगे। अब देखें अगली जानकारी क्या मिलती है। नासा के उद्देश्य क्या है, नासा किन क्षेत्रों में कार्य करता है, क्या गोल है। ठीक है, नासा अस्तित्व में है क्यों, क्या उद्देश्य है, किन उद्देश्यों को आधार मानकर वो आगे बढ़ता है। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है अंतरिक्ष के बारे में मानवीय ज्ञान को बढ़ाना। अंतरिक्ष में जाके अनुसंधान करता है, ठीक है, क्लियर हो रही है बात। फिर वहां से जो भी अनुसंधान होता है, जो भी रिसर्च होती है, जो भी खोज होता है, उसके बारे में जानकारी हमें मिलती है और हमारा नॉलेज बढ़ता है। ठीक है, उसके बाद अंतरिक्ष संबंधी प्रौद्योगिकी के नव प्रवर्तन में विश्व का नेतृत्व करना, विश्व का नेतृत्व करना, क्योंकि नासा जो है दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस एजेंसी है। ठीक है, कहाँ है? अमेरिका में है। तो अंतरिक्ष संबंधी प्रौद्योगिकी के नव प्रवर्तन में, प्रौद्योगिकी का मतलब होता है टेक्नोलॉजी। क्या होता है?
टेक्नोलॉजी। अंतरिक्ष का मतलब क्या होता है? स्पेस। तो स्पेस में, स्पेस से रिलेटेड जो नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, इनोवेटिव टेक्नोलॉजी आ रही है, उसमें विश्व का नेतृत्व करना, पूरे वर्ल्ड को उस नई टेक्नोलॉजी से परिचित कराना। ऑलराइट, फिर क्या है? ऐसे वाहनों का विकास करना जो अंतरिक्ष में उपकरणों और सजीव जीवों दोनों को ले जा सके। अब आप बोलेंगे कि लोग, अ, स्पेस में जाते हैं, कैसे जाते हैं? तो भाई ऐसे, अ, उपकरण होते हैं, ऐसे वाहन होते हैं, ठीक है। तो ऐसे वाहनों का विकास करना जो अंतरिक्ष में उपकरणों और सजीव जीवों दोनों को ले जाते हैं। अब जैसे स्पेस में कोई रिसर्च होनी है तो चीजों की जरूरत तो पड़ेगी, और जो व्यक्ति स्पेस में जा रहा है उसे भी वहां कुछ चीजों की जरूरत पड़ेगी। तो यहां से, अ, एक पर्सन, सजीव जीव, ठीक है, सजीव का मतलब क्या है? यानी कि जिसमें जान हो, ठीक है, तो वो कैसे जाएंगे अंतरिक्ष में, अ, रिसर्च करने के लिए, अंतरिक्ष के बारे में पता करने के लिए एक विशेष प्रकार के वाहनों के द्वारा जाते हैं। फिर अधिकतम संभव वैज्ञानिक उन्नति की प्राप्ति के लिए अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसियों से समन्वय करना। जो नेशनल लेवल की अंतरिक्ष एजेंसी है यानी कि स्पेस एजेंसी है, उन सबसे कोऑपरेट करना। क्यों करना? ताकि ज्यादा से ज्यादा विज्ञान के क्षेत्र में जितनी पॉसिबिलिटी हो उतनी ज्यादा प्रगति हो पाए। ऑलराइट, तो ये रहे अंतरिक्ष, अ, नासा के उद्देश्य। ऑलराइट, तो ओवरऑल हमें क्या समझ में आता है, नासा क्या काम करता है? नासा अंतरिक्ष से संबंधित अनुसंधान के कार्य करता है, ठीक है। अंतरिक्ष में क्या-क्या नई टेक्नोलॉजी प्रयोग में लाई जा सकती है उससे विश्व को परिचित कराता है। अब आपसे एक सवाल पूछूंगी मैं, उसका आंसर देंगे आप, उसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। भारत का वो प्रथम व्यक्ति, भारत का वो प्रथम व्यक्ति जो सबसे पहले अंतरिक्ष में गया था, उसका नाम क्या है? क्लियर? भारत के प्रथम व्यक्ति का नाम बताइए जो पहली बार अंतरिक्ष में गए थे। यह है आपका सवाल। क्लियर? चलिए, और इसी के साथ आज का ये सेशन खत्म होता है। मिलते हैं जल्दी ही अगले International Organization के साथ। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है।
क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री में प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को आप सभी को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.